हेलो एव्रिवान स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल लेडी से स्पेशल ब्लॉग में आज हम बनाने जा रहे हैं दलिये से स्वादिस कटलेट जिसके लिए हमें चाहिए दलिया एक छोटा कटोरिय हमने दलिया लिया जिसको दो-तिन घंटे हमने भीगो के रखा पानी में अच्छे से साफ करके अब इसमें मिलाते हैं हम सबसे पहले एक आलू जो मीडियम साइज हमने बॉयल कर लिया था उसको अच्छे से मैस्क कर लिया वह अब इसमें हम मिलाएंगे एक छोटा साइज प्याज बारिक काट लिया तीन-चार मिर्ची इसको भी बारिक काट लिया है हमने खाएं मिर्च अगर आपको ज्यादा खानी है तो आप ज्यादा भी तक सकते हैं हमें ज्यादा नहीं खानी तो आमने कम रखे तैसी में डालें 1-2 दाप 10 ले जावल काटा दो बड़े चमच हम लीए है गीशा जिससे हमारे कटलेट बहुती क्रिस्पी बन जाएंगे, अब हम इसमें मिलाएंगे 4 चमज बेशन, अब इसमें डालेंगे हम आदा चोटा चमज काला नमक, अब इसमें डालेंगे एक चोटा चमज सादा नमक, कि आपपने सौद निसार जो नमक ढलना चाहे हैं वो ढासकते हैं कि छोटा चमच हल्दी पाॉडरो. अब ह८म इसको मिक्स करेंगे. इस तरह से हम सब को मिक्स करणा कर लेंगे थे कि हमारा मेक्स है कुछ इस तरह से त्यार हो गया है ंब हम इसके कटले बनाते हैं गैस पे हमने तबा रख दिया है और इसमें तेल भी डाल दिया है लगबग दो चममच इसको ज्यादा तेल में नहीं बनाएंगे हम कम ही तेल में ये बहुत ही अच्छे से बन जाएगा ये देखिए कटलर का सेफ हम कुछ इस तरह से देंगे हमने कटलर को इस तरह से त्यार कर लिया है अब इसको गर्म तबापे रखेंगे हमारा तेल भी गरम हो गया इस पर आच धीमी कर देंगे बिल्कुल अब इसमें एक एक करके रखेंगे कि इसमें थोड़ा अपर से तेल डाल देंगे अब इसे चमत से आराम आराम से हम इसको पलट के देखेंगे इसको सब को पलट देंगे ऐसे ही जो थोड़ा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा देखें बहुत ही आराम से पलट जाएंगे जैसे हमारे मीचे से पक जाएंगे देख सकते हम देखिए हमारे कटेट लगभग तयार है अब देख सकते हैं हमारे वीडियो बनाने का क्रेज इतना हुआ है कि रात के ग्यारा बजे हम अपनी वीडियो बना रहे हैं और जरूर इसको शेयर कीजिएगा लाइक कीजिएगा और आप लोग भी बनाईएगा और बताइएगा कैसा बना है और कैसा लगा आपको देखिए हमारे सारी कट्टे हो तो लाइक कीजिए कमेंट करके बताइएगा और वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए लास्ट पे बैल आइकन का बटन जरूर दबाना वीडियो देखने के लिए थैंक्यू सो माच